भारत का गोल्डन बॉय यानी कि neeraj chopra अब देश के लिए पहला सिल्वर मेडल लेकर आ रहा है। बहुत उम्मीदें जो है वो neeraj chopra से थी। 140 करोड़ की जनता जो है वो लगातार फिंगर्स क्रॉस कर बस यही विश कर रही थी कि इस बार जो है भारत की झोली में पहला गोल्ड अगर कोई ला सकता है तो वो neeraj chopra है। हालाँकि गोल्ड नहीं आया, सिल्वर आया, लेकिन उन्होंने इस बात की जानकारी दी कि उन्हें जो है इंजरी थी, जिस वजह से जो है कहीं ना कहीं उनके गेम में थोड़ा सा जो है वो कमजोरी रह गई। हालाँकि उन्होंने कहा कि आने वाले समय में जो है वो इसको और बेहतरीन करेंगे। लेकिन इस मेहनत के पीछे, सक्सेस के पीछे जो लोग मौजूद हैं, यानी कि उनके माता-पिता जिन्होंने बचपन से जो है उनके लिए मेहनत की है, आइए सीधे उन्हीं से बातचीत कर लेते हैं। सर, सबसे पहले आपको News18 India की तरफ से और पूरे देश की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। neeraj chopra ने सिल्वर जो है मेडल देश के नाम किया है।
जी बिल्कुल, नमस्कार है आपके चैनल के माध्यम से सभी देशवासियों का, जो लोग चीयर कर रहे थे या जिसने सेलिब्रेट किया है, तो पूरे देशवासियों का हमारी तरफ से धन्यवाद है। और जैसे मतलब हमारा मानना है कि ये जैसे बोलते हैं भाई उनका बेटा है, तो ऐसा नहीं है, ये पूरे देश का बेटा है।
हम्म।
जितनी भी मतलब अपनी पूरे देश की जनता उसके लिए मतलब प्रे कर रही थी, सभी का उसके ऊपर इतना ही हक है।
हम्म।
जैसे मेडल जीता तो सभी ने चीयर किया, सभी उसके लिए विश भी कर रहे थे, मतलब काफ़ी मतलब पूरे देश का ही एक बेटा है। हम लोग मतलब अकेले ये नहीं जता सकते भी हमने सब कुछ किया है, तो उसमें पूरे देश का योगदान है।
ये एक माँ बाप ही होते हैं जो ये कह सकते हैं कि हमारा बेटा नहीं पूरे देश का बेटा है। आ, neeraj chopra की ताई जी और माता जी मेरे साथ मौजूद है। आंटी, कल मैंने देखा था कि जिस वक्त neeraj chopra ने थ्रो किया और उसके बाद उन्होंने सिल्वर मेडल लिया, आपकी आँखें जो है वो नम हो गई थी। एक माँ ही बता सकती है कि आखिर इस बच्चे ने जो है कितनी मेहनत की है यहाँ तक पहुँचने के लिए।
देखो जी, ये तो खुशी के आँसू हैं, आ जाते हैं, लेकिन बहुत खुशी है हमने सिल्वर की गोल्ड की कोई हमने ऐसी नहीं है, लेकिन हमने सिल्वर भी गोल्ड वर्गा है।
हम्म। हाँ।
और जो बच्चा लेके आया वो भी मारा लेके आया, गोल्ड लेके आया, सिल्वर लेके आया वो भी मारा लेके आया, लेकिन हमने कोई वो नहीं है।
हाँ।
जो दुख उन बच्चों का है, जो समय इतने दोनों मार कर लग रहे बेचारे, मैं सिल्वर गोल्ड मैं कैसा भी ले नहीं पाए, लेकिन सब मैं अपने बच्चे खातर नहीं सोचा भाई जा रहे हैं कुछ न कुछ करके आएँगे।
हम्म। हम्म। क्योंकि, आ, neeraj chopra जो है वो 11 के बाद ताई जी वापस आएँगे, किस तरीके की तैयारियाँ आप लोग कर रहे हैं कि neeraj chopra जब वापस आएँगे तो इस तरीके से स्वागत करेंगे नीरज का?
फुल सेलिब्रेशन करेंगे और आप सब भी इसमें साक्षी होंगे। और जैसे बस यूँ पता है आपको कि एक और वो तो हमारा बेटा नहीं है, पूरे देश का बेटा है, तो इतनी बड़ी इस लेवल पे आके तो कैसा वेलकम होना चाहिए वो सोच ही सकते हैं, कल्पना कर सकते हैं।
हम्म।
और परमात्मा के हाथ जैसा करवाएगा अच्छे से करने की कोशिश करेंगे, बहुत अच्छा।
आंटी जी, कई बार neeraj chopra ये कहते हुए सुने गए हैं कि, आ, मुझे माँ के हाथ का चूरमा बहुत पसंद है, तो इस बार जब neeraj chopra वापस आएँगे तो आप उन्हें चूरमा खिलाएँगी?
हाँ जी, उसके चूरमा पसंद है, चूरमा बनाएँगे। वो जी बिगर पावे, पहली बार वो चूरमा बनवावे, चूरमा खावे।
हम्म। आ, कितनी मेहनत जो है उन्होंने की है इसके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन, आ, सर, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक तस्वीर भी मैं आपको दिखाऊँगी कि देखिए जिस वक्त नरेंद्र मोदी से मुलाकात जो है neeraj chopra ने की थी, उस वक्त की तस्वीर जो है वो यहाँ पर, नजर आएगी, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हमेशा से जो है खेलो India के तहत तमाम खिलाड़ियों को जो है बढ़ावा दिया है। क्या केंद्र सरकार को, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आज आप शुक्रिया अदा करेंगे?
बिल्कुल, मैं पूरे देश को भी शुक्रिया अदा करूंगा और अपने प्रधानमंत्री जी का भी शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने जो खेल नीतियां बनाई हैं, जो मतलब ऑफिसरों के साथ बैठ के, वो एक बढ़िया उन्होंने काम किया है कि जैसे हम लोग मेडल टैली में काफ़ी पीछे होते थे, देश में अपने काफ़ी क्राउड है, काफ़ी जनसंख्या अपने देश की है, जो मतलब हम मानते हैं कि आज के टाइम में तो अपना भारत अगर जनसंख्या में माने तो पहले नंबर पर है।
हम्म।
तो उसको देखते हुए अपनी मेडल टैली काफ़ी पीछे पड़ी थी। अभी मतलब हम तीन चार तीन एक ओलंपिक से हम देखते हैं मतलब हमारे मेडलों में बढ़ोतरी हुई है।
हम्म।
तो अब की बार भी जो उम्मीद थी उसमें कई बच्चों को इंजरी की वजह रही या कोई ओवरवेट का कुछ इशू हो गया कई बच्चों के साथ, नहीं तो सभी वो गोल्ड मेडल के मतलब दावेदार थे, तो वो लोग वहाँ पिछड़ गए।
हम्म। हम्म।
उनका एक देश में बड़ा एक दुख है पूरे देशवासियों को। नहीं तो जितने अब की बार मतलब मेडल आने चाहिए थे, अब की बार तो हम दस से ऊपर ही काउंट करके चले थे कि इतने मेडल तो अपने देश में आराम से आएंगे।
हम्म। हम्म। क्योंकि आ, सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि आ, पिछले कुछ दिनों में हमने देखा कि आखिर आ, जो कुछ भी हुआ, लेकिन आंटी क्योंकि आ, neeraj chopra जो है वो हमेशा से ये कहते हुए नजर आए, कल भी हमने देखा उनके अंदर, उनकी बातों में जो है संयमता बहुत ज्यादा नजर आती है। बहुत छोटी सी उम्र है, मात्र 26 साल के हैं, लेकिन जब भी वो बात करते हैं तो उनकी बातों में बहुत संयमता नजर आती है। हर कोई ये बात जानना चाहता है कि इतने बड़े खिलाड़ी हैं लेकिन इतनी संयमता कहाँ से लाते हैं?
देखो जी, जैसा उनका परिवार है ऐसा ही वो है, ज़्यादा ऊंचा बोलना घमंड रो रो से बात उसके मन पर है ही नहीं जी।
हम्म। हम्म।
वो आज भी बच्चा है और कल भी जैसा बच्चा कल था ऐसा ही आज है।
हम्म।
घर पाए पीछे छोटे बहन भाई हैं, उनके साथ खेलना घुलना मिलना तो आज भी उसे साथ।
अच्छा, कभी ऐसा हुआ है, ताई जी बताएंगे, माँ तो एक नहीं बताएगी, ताई जी बताएगी, ताई जी बताइए, कभी ऐसा हुआ है कि neeraj chopra को जो है आंटी ने बहुत डांटा हो किसी बात को लेकर, कभी ऐसी कोई neeraj chopra की बुरी बात जो माता पिता को बिल्कुल पसंद ना हो?
नहीं, ऐसा वो उसका स्वभाव ही नहीं था, वो ऐसा चंचल नहीं था और ऐसे शरारतें भी नहीं करता था, तो ऐसे कभी मौका नहीं आया।
हम्म।
और ज्वाइंट फैमिली ऐसे कभी दिक्कत होती थी तो कोई भी माँ बाप डांट सकता है, चाचा चाची, ये नहीं है कि भाई नीरज को तो नीरज की मम्मी डांटेंगी, चाची नहीं डांटेंगी, चाचा नहीं, तो पूरी फैमिली कोई भी बच्चा कुछ करता है तो उसमें यूं मैटर नहीं।
हाँ। सबसे ज्यादा डांट किस बात पे खाते हैं neeraj chopra?
नहीं, पहले छोटा था शरारत कर दिया करता, अभी कैसे अब नहीं करता, तो अब कोई डांट की वजह रीज़न है ही नहीं अभी तो। हाँ, जब तो मिलने का टाइम नहीं होता हमारे पास, तो बस मिलने के लिए ही हम सोचते हैं भाई दो चार दिन मिल जाएं, आ जाए India में, तो वही मोमेंट अच्छे होते हैं।
आ, एक और सवाल मेरा आपसे यहाँ पर यह है, क्योंकि पिछली बार टोक्यो ओलंपिक में जिस वक्त neeraj chopra गोल्ड लेकर आए थे, सोशल मीडिया पर बस हर कोई जो है आ, वो नेशनल क्रश बन गए थे। हर कोई बस एक ही सवाल जानना चाहता था कि neeraj chopra की शादी कब होगी।
शादी तो देखो जी हमें भी नहीं कह सकते कि भैया हम करेंगे इतना नीरज खुश नहीं होगा उसके पूछे बिन बिना तो उसना हम कह नहीं सकते कुछ।
हाँ। हाँ। बिना पूछे हुए तो देखिए ये थे neeraj chopra के माता और प- पिताजी। आ, वो इस साफ तौर पर कह रहे हैं कि हमारा बेटा नहीं है, वो देश का बेटा है और जो भी उन्होंने किया है वो देश के लिए किया है। बहुत छोटी सी उम्र है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि भारत के लिए अगर पहला कोई सिल्वर मेडल लेकर आया है तो वो है neeraj chopra. वीडियो जर्नलिस्ट चंदन के साथ अनुपमा झा।